सभी विद्यार्थियों को मेरा नमस्कार। देखिए, बहुत से विद्यार्थियों ने मेरे से पूछा था कि सर ये C S I R U G C NET क्या होता है और खाली यू जी सी नेट होता है वो क्या होता है, कौन इसको दे सकते हैं। तो आज इसी पर हमारा ये वीडियो रहेगा और what is the Differencebetweencsirugcnet and UGC NET, दोनों में क्या अंतर है, कौन इनकी परीक्षा दे सकता है। ये काफ़ी बच्चे समझ नहीं पाते कि सर कई बार निकलता यूजीसी नेट का है, बच्चे form C S I R U G C NET वाला फिलअप करने, करने की सोचते हैं। कई बार निकलता C S I, C S I U G C SET का है तो कई बार यूजीसी नेट का भरना चाहते हैं, यूजीसी नेट का निकलता है वो सोचते हैं C S I R U G C NET निकलता है, तो काफ़ी कन्फ्यूजन रहता है। तो देखिए, सी एस आई आर जो होता है उसकी फुल फॉर्म होती है council of scientific and industrial research, है ना। दोनों को आयोजित कौन कराता है? दोनों यूजीसी के अंडर में होते हैं। यूजीसी का मतलब विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, और नेट का मतलब नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा है। तो आयोजित दो अलग-अलग तरीके से होती है। इनका आयोजन जो कराती है वो एनटीए ही कराती है, यानी, अ, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ही करवाती है। पिछले कुछ वर्षों से, अ, पहले अभी, अ, अ, ऑनलाइन मोड से होता था, लेकिन, अ, इस साल से ऑफलाइन मोड आयोजित कराने का निर्णय लिया है, क्योंकि अब की बार पीएचडी भी शामिल कर दी है। पहले तो नेट और जेआरएफ के लिए होता था, लेकिन अब की बार पीएचडी के लिए भी यह एग्जाम होने वाला है जून 2024 में, चाहे वो C S, C S I R U G C NET हो, चाहे वो खाली यूजीसी नेट हो। तो देखिए, आज हम, अ, C S I U G C NET के बारे में जानेंगे और यूजीसी नेट के बारे में भी हम जानेंगे। तो देखिए, यूजीसी नेट में ह्यूमैनिटीज़ के जो सब्जेक्ट होते हैं मोस्टली वो आते हैं, उसमें आर्ट्स स्ट्रीम के जो सब्जेक्ट होते हैं वो आते हैं, और उसमें 84 सब्जेक्ट में नेट होता है। उसमें आपकी हिंदी है, इंग्लिश है, संस्कृत है, ज्योग्राफी है, है ना, आपकी पॉलिटिकल है, हिस्ट्री है, और इसके अलावा मिलिट्री साइंस है, योग है, हिंदू स्टडीज़ है, इंडियन नॉलेज सिस्टम है, पॉपुलेशन ज्योग्राफी है, इस तरह के जो भी, ड्रामा है, म्यूजिक है, फाइन आर्ट है, और जो भी लैंग्वेज है, क्षेत्रीय लैंग्वेज है ना, शायद नेपाली में भी होता है, जर्मन में भी होता है, ऐसे कुछ अपनी इंडियन लैंग्वेज है, कुछ फॉरेन लैंग्वेज है ना, उनमें भी नेट का एग्जाम आयोजित होता है। <clears throat> तो सी एस आई आर नेट इसमें नहीं होता है। सी एस आई आर नेट के पांच मुख्य स्ट्रीम होते हैं, पांच मुख्य साइंस के जो, उम, स्ट्रीम है उन्हीं में ही आयोजित होता है। तो आज ये संपूर्ण जानकारी हम जान लेते हैं। दोनों, दोनों ही परीक्षाएं साल में दो बार होती हैं, बस थोड़ा सा अंतर होता है कि कभी पाँच सात दिन पहले, आ, खाली यूजीसी नेट वाला ह्यूमैनिटीज वाला हो जाता है, कभी पाँच सात दिन आगे पीछे सी एस I R वाला एग्ज़ाम हो जाता है। तो दोनों ही एग्ज़ाम आप मास्टर डिग्री के बाद दे सकते हैं। आपने मास्टर डिग्री की हो 55 परसेंट के साथ, वो वो ही इसके लिए एलिजिबल है, ठीक है। तो अभी जो सी एस I R NET है, इसका एग्ज़ाम होने वाला है शायद पच्चीस, छब्बीस, सताईस को, तीन दिन होगा, ऑनलाइन होगा, सी बी टी मोड पे होगा, है ना। और हालांकि यू जी सी नेट अब की बार ऑफलाइन होगा और यू जी सी नेट की संख्या भी ज़्यादा है क्योंकि you arts के सब्जेक्ट भी ज़्यादा, एट्टी फोर सब्जेक्ट है, उसमें भरने वालों की संख्या भी ज़्यादा होती है, तो साइंस के कम ही बच्चे भरते हैं। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं। तो देखिए सी बी टी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा ये, और सी एस आर की फुल फॉर्म में आपको पता चल गया। ई डब्ल्यू एस अगर कहीं आता है तो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, आजकल ये भी एक नई reservation policy E W S. G O I मानी government of India, M C Q यानी multiple choice question, M O E ministry of education, N D A non disclosure agreement, N E G P national e governance plan, N T national testing agency, O B C N C L, है ना, लिखा होता है ना O B C N C L, O B C का मतलब अदर बैकवर्ड क्लास और नॉन क्रीमी लेयर्स होता है ना। पी डब्ल्यू डी यानी persons with disabilities, Q R S यानी क्वेरी रिड्रेसल सिस्टम, और आर पी डब्ल्यू डी यानी the right of person with disabilities act 2016, और S C scheduled caste, S T scheduled tribes, U G C university grant commission, U P I unified payment interface यानी यूपीआई जिससे हम पेमेंट करते हैं ना, गूगल पे वगैरह, U R unreserved, U T union territories और V L E village level entrepreneur. तो ये सब इसकी एप्रिसिएशन है, कुछ वर्ड्स थे उनके बारे में। तो देखिए joint C S I U G C NET June 2024, इसकी डिटेल हम जानेंगे, important information and dates at a glance, और डेट, फीस, है ना, एप्लीकेशन प्रोसीजर, ये सब हम जान लेते हैं। तो ये भी ऑनलाइन अप्लाई होता है और इसका जो अप्लाई करने की डेट थी वो एक पाँच दो हज़ार चौबीस से इक्कीस पाँच दो हज़ार चौबीस तक थी, लेकिन बताते हैं कि इसमें भी डेट एक बार बढ़ा दी गई थी। और ट्रांजैक्शन की डेट बाईस पाँच से तेईस पाँच तक थी। और fees payable for joint C S I U C NET 2024 के लिए आप डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं, यूपीआई से कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग से कर सकते हैं, और अन्य जो भी पेमेंट गेटवे है S B I, I C C I, इनसे कर सकते हैं। फ़ीस कितनी लगती है, काफ़ी बच्चों का यही प्रश्न था क्या सर उसमें फ़ीस बहुत ज़्यादा लगती है? नहीं। तो देखिए जर्नल में 1150 फ़ीस है, वही फ़ीस है जो आपकी यूजीसी नेट में होती है। और जर्नल ई डब्ल्यू एस अगर है, ओ बी सी है, O B C N C L है, इसकी फुल फॉर्म हम जान चुके हैं, छः सौ रुपये है। और S C S T P W D या थर्ड जेंडर है तो देखिए अब कुछ दिनों से आने लगा है थर्ड जेंडर, नहीं पहले नहीं आता था, वो नेट का एग्जाम नहीं दे सकते थे, जो किन्नर होते थे, जिन्हें हम हिजड़े कहते हैं, जिनको थर्ड जेंडर का दर्जा मिला हुआ है, यानी थर्ड जेंडर का मतलब वो ना मेल है ना फीमेल है, है ना, तो उनको 300, वो भी S C S T P W D third gender में आते हैं। तो ये सब इसमें बताया गया है। आगे है करेक्शन डेट दी हुई है, पच्चीस पाँच से सताईस तक आप करेक्शन कर सकते हैं। तो ये डेट अभी आपके पास है और कल तक आप कर सकते हैं। सब इसमें दे रखा है, mode exam examination computer based test लिख रखा है ना, इसमें स्पष्ट ढंग से लिखा हुआ है। सी बी टी, ये देखिए computer based C B T online होगा, बल्कि अब की बार यूजीसी नेट का है वो ऑफलाइन होगा, ठीक है। इसमें भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आते हैं। कितनी मिनट का है, duration of examination three hours का है, ठीक है। और डेट ऑफ एग्जामिनेशन शेड्यूल 25, 26 और 27 को होगा, ठीक है, ऑनलाइन होगा। और बाकी सब चीज़ें एनटीए अनाउंस करेगा, अभी अनाउंस नहीं की है। अधिक जानकारी आप इनकी वेबसाइट के ऊपर देख सकते हैं। अभी ये ऑनलाइन मोड ही है, ठीक है। आगे देखते हैं क्या क्या इन्फॉर्मेशन है इसके अंदर। इंस्ट्रक्शन दी हुई है, जो भी इंस्ट्रक्शन होती है कि कैसे आपको फॉर्म भरना है, कैसे स्टेप टू स्टेप आपको पूरा फॉर्म फिलअप करना है। तो इसके बाद इंस्ट्रक्शंस के बाद हम आगे चलते हैं। एग्ज़ाम के समय उन्हें क्या क्या रूल फॉलो करने हैं, ये भी बातें यहाँ पर पहले से लिखी गई हैं। Admit card along with self declaration है और वो वेबसाइट के ऊपर मिलेगा, कलर प्रिंट होना चाहिए, ये सब दे रखा है इसमें। और बॉल पॉइंट आप ले सकते हैं, सिंपल बॉल पॉइंट पेन ले सकते हैं, एडिशनल फोटोग्राफ ले सकते हैं, सेम होनी चाहिए जो रो नंबर के ऊपर या आपने ऑनलाइन फॉर्म फिलअप किया था उसमें जो फोटो आपने लगाई थी वही फ़ोटो होनी चाहिए। आ, एक कोई भी आपके पास फ़ोटो आईडी होनी चाहिए जो वैलिड हो, है ना, जो एक्सपायर ना हो। कॉलेज आइडेंटिटी कार्ड हो सकता है, पैन कार्ड हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, वोटर आईडी हो सकती है, पासपोर्ट हो सकता है, आधार कार्ड हो सकता है, लेकिन सभी में फोटोग्राफ्स होनी चाहिए। E Aadhaar card with photograph, ration card हो सकता है, photograph bank passbook with photograph, यानी फोटोग्राफ होनी चाहिए आपके पास, कोई भी वैलिड आईडी प्रूफ हो सकता है। <clears throat> पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट होनी चाहिए आपके पास, और पर्सन ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल हो सकती है पर्सनल, ठीक है। और sugar tablet like banana, apple, orange in case the candidate is diabetic, ठीक है, हो सकती हैं अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो कुछ टैबलेट आप लेके जा सकते हैं। अब इसके बाद कुछ और बातें इन्होंने दी हैं।
बाकी अदर जो भी सामान होता है वो हमें नहीं लेके जाना है। लॉग टेबल्स होती हैं, स्टेशनरी होती है, खाली पेज होता है, यानी row number, transparent bottle, transparent pen, आपकी फ़ोटो और आपका जो आइडेंटिटी कार्ड होता है कोई भी वैलिड, उसके अलावा आप कुछ भी नहीं लेके जा सकते हैं। लॉग टेबल है, कैलकुलेटर है, है ना, कुछ भी स्मोकिंग की है, चबाने की है, कुछ भी नहीं लेके जा सकते हैं आप। आगे चलते हैं, ये नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के बारे में है। तो देखिए इसमें स्पष्ट ढंग से लिखा गया है कि अब की बार जो एग्ज़ाम होगा वो award of junior research fellowship and appointment as assistant professor and appointment as assistant professor, admission to PhD and admission to PhD only. मतलब देखो इसमें भी चार ऑप्शन है, appointment as assistant professor, appointment as assistant professor and admission to PhD and admission to PhD, यानी खाली सिर्फ पीएचडी के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आपको किसी और के लिए अप्लाई नहीं करना है। तो ये ऑप्शन आपके लिए इसमें रहेंगे। आगे चलते हैं हम, देखिए about joint CSIR UGC fellowship. तो देखिए फेलोशिप के बारे में इसमें बताया गया है। आगे है इसमें, और सिलेबस अगर आपको जानना है, देखना है सब्जेक्ट वाइज, तो आप इसकी वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं। देखिए इसमें कुछ रूल दिए गए हैं, कुछ जानकारी अलग से दी गई है, कुछ कैंडिडेट भ्रम में ना रहे। इन्होंने लिखा the candidate qualifying under the appointment as assistant professor and admission to PhD category will be eligible for appointment as assistant professor and admission to PhD but not for the JRF award, not for the award of JRF। देखिए कितनी बड़ी बात लिखी गई है कि आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अप्लाई कर रहे हैं और आप एडमिशन टू पीएचडी के लिए कर रहे हैं, आप एलिजिबल हैं असिस्टेंट प्रोफेसर और पीएचडी में एडमिशन के लिए, बट आप अगर खाली पीएचडी के लिए कर रहे हैं तो आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए और जेआरएफ के लिए एलिजिबल नहीं है। ठीक है, आगे लिखा हुआ है the candidate qualify under the admission to PhD only, only category will be eligible for admission to PhD only. ठीक है, but not for the award of JRF, JRF नहीं मिलेगा उनको जिन्होंने खाली पीएचडी के लिए किया है, और अपॉइंटमेंट एज असिस्टेंट प्रोफेसर, और नहीं उन्हें असिस्टेंट प्रोफेसर के अपॉइंटमेंट मिलेगी। तो ये ध्यान से भरे बच्चे, क्योंकि आप लेकिन जिनकी एज ज़्यादा हो गई है तो वो तो खाली पीएचडी के लिए भी कर सकते हैं, क्योंकि उन्हें फिर जेआरएफ नहीं मिलता है ना। देखो इसमें स्पष्ट ढंग से लिखा गया, पूरी टेबल में बहुत अच्छे से समझाया गया है। कैटेगरी वन में है award of JRF and appointment as assistant professor, तो जेआरएफ उनको मिलेगा, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल है, पीएचडी एडमिशन के लिए एलिजिबल है। तो आप पहली कैटेगरी का ही भरिए ना, award of JRF and assistant professor, appointment as assistant professor, तो ये भरेंगे तो आप जेआरएफ के लिए एलिजिबल हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए और पीएचडी के लिए। अगर आप कैटेगरी दो में अप्लाई करते हैं appointment as assistant professor and admission to PhD, तो आप इसमें जेआरएफ के लिए एलिजिबल नहीं है, ये ध्यान रखना, ठीक है। और यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल है और पीएचडी के लिए एलिजिबल है। तीसरे category admission to PhD only, तो आप इसमें ना जेआरएफ के लिए एलिजिबल हैं ना असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हैं, आप सिर्फ पीएचडी के लिए एलिजिबल हैं। तो देखिए आपकी अगर एज है, अभी आप मास्टर डिग्री कर रहे हैं या कर चुके हैं, तो आप पहली कैटेगरी का भरिए। कहते हैं ना एक पंथ में सारे काम हो जाएंगे। जेआरएफ के लिए एलिजिबल हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हैं और पीएचडी के एडमिशन के लिए भी एलिजिबल हैं। आगे चलते हैं। देखिए इसमें एक बात और लिखी गई है, for admission to PhD the mark obtained in the NET by the candidate in category two, category two में अगर वो मार्क्स लेता है and category three will be valid for a period of one year, ठीक है, one year from the date of declaration of the result. ये बहुत बड़ी बात यहाँ पर लिखी गई है, क्या कि वो एक साल के लिए एलिजिबल है, ये ध्यान रखना आप, एक साल के अंदर आपका पीएचडी में एडमिशन होना चाहिए, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। अच्छा ये भी लिखा हुआ है, for candidate qualify under the category two and category three the marks obtained in the NET will be seventy percent weightage and thirty weightage will be based on the performance in the interview viva voce conducted by the university. ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि सत्तर परसेंट तो उसका वेटेज मिलेगा आपको जो टेस्ट दिया है आपने पीएचडी के लिए, लेकिन थर्टी परसेंट वहाँ भी आपको इंटरव्यू फेस करना पड़ेगा, ठीक है। ये बहुत अच्छी बात है, आपको वाइवा वोस देना पड़ेगा वहाँ पर। अब कितने कैंडिडेट पास होंगे, कितने नेट जेआरएफ करेंगे, ये वो जो रिजल्ट कमेटी वो डिसाइड करती है। अच्छा, कितनी स्कॉलरशिप मिलती है इसकी भी हम चर्चा करते हैं। आ, तो देखिए, the stipend of a JRF selected through CSIR national eligibility test will be सैंतीस हज़ार पर मंथ। कितने मिलेंगे? सैंतीस हज़ार पर मंथ अगर आपका जूनियर रिसर्च फेलोशिप हो जाता है तो for the first two year, पहली दो साल के लिए। In addition annual contingent grant of R S बीस हज़ार, आपको बीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा मिलेंगे साल के। ये आपका कंटीजेंट होता है, आपका जो भी खर्चा होता है कागज़ पेन का। और The fellowship will be governed by term and condition of CSIR UGC और रिसर्च स्कीम एज अप्लीकेबल। आगे लिखा हुआ है our completion two year and JRF will be fellowship registered for PhD, the fellowship will be upgrade as SRF। ठीक है, और उसको कितने मिलने शुरू हो जाएंगे, बयालीस हज़ार रुपये पर मंथ। और for the third and sequent year on the basis of assessment of fellowship, यानी जब आपका असेसमेंट हो जाएगा दो साल के बाद, तब आपको एस आर एफ यानी सीनियर रिसर्च फेलोशिप मिलने लग जाएगी और उसके बाद आपको पैसे भी बढ़ जाएंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। उसमें कमेटी असेसमेंट होती है एसोसिएट प्रोफेसर की या प्रोफेसर की, वो डिसाइड करती है कि यू आर एलिजिबल और not eligible for SRF। आगे चलते हैं। एलिजिबिलिटी क्या है, बहुत से विद्यार्थी ये पूछते हैं सर कौन अप्लाई कर सकता है इसमें। तो देखिए एलिजिबिलिटी की बात करें, general unreserved general EWS candidate who have scored 55 marks without rounding off, round off नहीं होने चाहिए, ये ध्यान रखना है। In master degree और equivalent examination from recognized university institution eligible for this test. The OBC के जो कैंडिडेट हैं, है ना, non creamy layer, scheduled caste के, एससी के हैं, एसटी के हैं, पर्सन विद डिसेबिलिटी है, थर्ड जेंडर है, who have scored at least 50% mark without rounding off in master degree और equivalent examination eligible for this test. ठीक है, इसमें भी वही रूल है जो यूजीसी नेट में है यहाँ तक। तो दो candidate who are pursuing their master degree और इक्विवेलेंट कोर्स और candidate who have appeared for the their qualifying master's degree final year examination and whose result is still awaited, candidate, uh, whose qualifying examination have been delayed, यानी किसी कारण से उनका रिजल्ट लेट हो रहा है और वो फाइनल ईयर के स्टूडेंट, तो वो भी एलिजिबल है, तो उनकी भी यही कंडीशन है। अच्छा, इसमें एक बात और लिखी गई है कि such candidate must have complete their master degree or equivalent examination within 2 years from the date of NET result with required percentage of marks, failing which they will be treated as disqualified. अगर रिजल्ट आया उससे दो साल के अंदर अगर उनकी मास्टर डिग्री कंप्लीट नहीं होती है तो वो एलिजिबल नहीं है, डिस्क्वालीफाई माने जाएंगे। हाउएवर, फिर भी those candidate who qualify the admission to PhD only must complete their master degree और इक्विवेलेंट, क्योंकि अब मास्टर डिग्री तो एक साल की होने वाली है न्यू एजुकेशन पॉलिसी में, equivalent examination with within 1 year from the date of NET result with required percentage of marks, failing which they shall be treated as disqualified. वो भी डिस्क्वालीफाई माने जाएंगे, ये भी ध्यान रखना आप, ये एक साल का समय है ना उनके लिए भी। और the candidate belonging to the third gender category are eligible draw the same relaxation, उनके लिए वही है सब थर्ड जेंडर के लिए। हम्म, जिन्होंने 2009 के अनुसार पीएचडी कर, उन्नीस सौ इक्यानवे के अनुसार पीएचडी है, उनको भी विशेष छूट दी गई है, पचास पचपन परसेंट की बजाय पचास परसेंट के लिए वो एलिजिबल है। आगे चलते हैं। आगे है the candidate have passed a 4 year या 8 semester bachelor degree program should have minimum of 75 marks in aggregate or its equivalent grade on a point scale wherever, uh, wherever the grading system is followed. A relaxation of 5 marks or its equivalent grade may be allowed to those belonging S C, S T, O B C category. उसमें क्योंकि इसमें ये भी नियम कर दिया ना कि अगर आपको 75% ग्रेड है या मार्क है तो ही आप मास्टर डिग्री में एडमिशन ले सकते हैं और आप एलिजिबल हैं, अन्यथा आप रिसर्च नहीं कर पाएंगे। तो फिर भी उनको भी 5% की छूट दी गई, किसको? S C, S T, O B C को। आगे है इसमें the candidate qualifying NET based on a 4 year under graduate degree will be eligible for award of the junior research fellowship. जिन्होंने 4 साल की डिग्री कर ली है यूजी विद ऑनर्स, वो भी एलिजिबल हैं and for admission to the PhD, वो भी पीएचडी में एडमिशन ले सकते हैं। The candidate qualifying in the NET based on a 4 year under graduate degree, यानी जिन्होंने 4 साल का ऑनर्स विद रिसर्च का प्रोग्राम कर लिया है वो भी नेट के लिए एलिजिबल हैं। विल सॉरी सॉरी आगे लिखा हुआ है based on a 4 year under graduate degree will not be eligible for appointment as assistant professor. मतलब पीएचडी में एडमिशन के लिए तो एलिजिबल है, लेकिन वो किसके लिए एलिजिबल नहीं है, वो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल नहीं है। आगे the candidate who are pursuing 4 year semester bachelor degree program and are in their last semester, यानी आप वो 8वें सेमेस्टर में है, ईयर में also apply for the test, वो भी नेट का एग्जाम दे सकते हैं। यानी जो बच्चा फोर्थ ईयर में है, फोर्थ ईयर का मतलब हो गया उसकी बीएससी या बीए जो भी कहें या यूजी ऑनर्स कहें, वो 4 ईयर है, लास्ट ईयर में है, 8वें सेमेस्टर में है। Such candidate will be admitted provisionally and shall be considered eligible for the award of JRF, उनको भी मिलेगा, and admission to PhD only after fulfilling the requirement obtained in the university. यानी जब उसकी ग्रेजुएशन विद ऑनर्स हो जाएगी, ऑनर्स विद रिसर्च हो जाएगी, तो वो पीएचडी के लिए एलिजिबल है। ठीक है। रेगुलेशन 2022 विद इन 2 ईयर्स, जिस दिन उसका जेआरएफ क्वालिफाई हो जाता है, उस जिस दिन रिजल्ट आता है उस दिन से 2 साल तक वो एलिजिबल है। किसके लिए? पीएचडी में एडमिशन के लिए।
आगे है the candidate with a four year bachelor degree program are allowed to appear in subject the list of, वो सब्जेक्ट दे रखे हैं कौन कौन से सब्जेक्ट हैं उसमें लिस्ट दी हुई है पूरी इसके, तो वो सब एलिजिबल है। फोर ईयर जो बैचलर डिग्री प्रोग्राम कर चुके हैं वो पीएचडी के लिए और जेआरएफ के लिए एलिजिबल हैं। अपर एज लिमिट जेआरएफ के लिए तीस साल दी हुई है, है ना। First day of the month in which the examination is conclude, first day of the month यानी जैसे आपका जून में एग्जाम है पच्चीस से है तो आपका एक जून से काउंट होगा, ठीक है। एक जून से आपको काउंट करना है कि आप कितने साल के हो गए। पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया है जैसे यूजीसी नेट में है, जो ओबीसी एनसीएल में है, है ना, और जो एससी एसटी पीडब्ल्यूडी थर्ड जेंडर है उन सबको इसमें छूट दी गई है। Relaxation also, also will be provided to the candidate with research experience, जिनके पास रिसर्च एक्सपीरियंस है उनको विशेष छूट दी गई है। Limited to the period spend on research in the relevant related subject post graduation degree subject to maximum five year, यानी जिन्होंने ग्रेजुएशन के बाद रिसर्च में चले गए थे तो उनको विशेष छूट दी गई है। तो किस तरह की होनी चाहिए, वो रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी हो, इंस्टीट्यूट हो, है ना, फॉरेन यूनिवर्सिटी हो, उनमें अगर कोई रिसर्च प्रोग्राम आपने किया है तो उनके लिए विशेष छूट दी गई है। पाँच साल से ज़्यादा कहीं भी छूट नहीं है, ठीक है। असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए नो एज लिमिट है for C S C S R U G C NET for assistant professor, और there is no upper age limit in applying for the joint C S R U G C NET for admission to P H D, यानी पी एच डी में एडमिशन लेने के लिए और असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए कोई एज लिमिट नहीं है। आगे चलते हैं तो देखिए मोड एग्जामिनेशन क्या रहेगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रहेगा, ऑनलाइन रहेगा। अब देखिए इनमें कैसे पैटर्न क्या रहेगा इसका, तो ये समझना है। तो देखिए the test will consist of three parts, तीन पार्ट्स में होता है, ठीक है। All parts will consist of, consist of objective types, multiple choice question, there will be no break between papers, यानी पेपर चलता रहेगा उसमें कोई ब्रेक नहीं है। And the subject wise scheme of the examination is as per detail below. तो देखिए कैसा है, पार्ट ए बीस मार्क्स का है, बीस क्वेश्चन है, पार्ट बी में चालीस क्वेश्चन है, पार्ट सी में सिक्सटी क्वेश्चन है, टोटल एक सौ बीस क्वेश्चन है, ठीक है। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ अटेम्प्ट यानी आपको बी पार्ट ए में बीस में से पंद्रह कर सकते हैं आप, पार्ट, पार्ट बी में पैंतीस कर सकते हैं चालीस में से, पार्ट सी में पच्चीस कर सकते हैं, और पार्ट टोटल मतलब एक सौ बीस में से आप सेवेंटी फाइव क्वेश्चन कर सकते हैं। यानी यहाँ पर चॉइस है। N T A U G C NET में इसमें चॉइस नहीं मिलती है, लेकिन सी एस I R NET में चॉइस मिलती है। अब इसमें थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ भी आता है, मार्क्स फॉर ईच का आंसर। तो देखिए पार्ट ए में है वो दो मार्क्स का है प्रत्येक क्वेश्चन, ऐसे ही पार्ट बी है वो भी दो मार्क्स का है, लेकिन यहाँ पर देखिए डिफरेंट ये है, पार्ट जो सी है वो फोर मार्क्स का है, That is the big difference between UGC NET और यूजीसी CSIR NET. तो जो साइंस के स्टूडेंट है वहाँ पर जो पार्ट सी है वो उसमें 25 क्वेश्चन करने हैं और प्रत्येक क्वेश्चन से वो चार मार्क्स का होता है। अच्छा, इसमें सबसे बड़ा जो डिफरेंस वो है यूजीसी जो हम नेट करते हैं उसमें कहीं भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन यूजीसी जो CSIR का जो नेट होता है, जो फाइव स्ट्रीम Major Stream में होता है, उसमें नेगेटिव मार्किंग, यानी उसमें भी पार्ट वाइज नेगेटिव मार्किंग है, यानी marks for each incorrect question negative marking part A B C is twenty five percent, यानी अगर आप पार्ट ए में गलत क्वेश्चन करते हैं तो एक क्वेश्चन के ऊपर zero point five zero twenty percent है तो जीरो पॉइंट फाइव मार्क्स की आ, आपको लॉस होगा। जैसे दो नंबर का एक पर्सन है तो उसका पच्चीस परसेंट जीरो पॉइंट फाइव होगा। ऐसे पार्ट बी में भी यही कंडीशन है कि उसमें भी, क्योंकि दो मार्क्स का आपका क्वेश्चन है तो वन फोर्थ उसका आप खो देंगे तो जीरो पॉइंट फाइव अगर आपका गलत क्वेश्चन है। पार्ट सी में देखिए आपका चार मार्क्स का है तो यहाँ पर आप एक नंबर का नुकसान कर देंगे, यानी यहाँ पर भी यही है। तो ये इसका दिया गया है शेड्यूल। आगे देखते हैं आ, जो सब्जेक्ट है वो कौन कौन से हैं। इसमें भी सब्जेक्ट वाइज भी डिफरेंट है। अब देखिए यहाँ पर जो सबसे बड़ा डिफरेंस मैं आपको बता दूं कि earth, atmosphere, ocean and planetary science, इस सब्जेक्ट में जो बच्चे अप्लाई कर रहे हैं, है ना, अर्थ से रिलेटेड है, एटमॉस्फेयर है, ओशियन है, इसमें ज्योग्राफी के बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं और साइंस के काफ़ी सब्जेक्ट हैं जो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये सब सेम है, लेकिन यहाँ पर देखिए तैंतीस परसेंट दिया गया है ये, तो ये मेजर डिफरेंस है। पार्ट जो सी है इसमें अगर आपका एक क्वेश्चन गलत होता है पार्ट सी का, क्योंकि वो चार मार्क्स का है प्रत्येक क्वेश्चन, तो वहाँ पर 1.32 मार्क्स आपके लॉस होंगे, यानी 33 परसेंट आपको नुकसान होगा। किसमें? Earth, atmospheric, ocean and planetary science, 702 जिसका कोड है। आगे चलते हैं हम। आगे देखिए लाइफ साइंस में, तो लाइफ लाइफ साइंस भी सेम ही है, लाइफ साइंस में कोई वो नहीं है, इसका 703 कोड है, ठीक है। और केमिकल साइंस का सबसे पहले हमने देखा था, फिर earth, atmosphere, ocean and planetary science का देखा, फिर हमने लाइफ साइंस का देखा 703 जिसका कोड है, इसमें भी यही है। और मैथमेटिकल साइंस है ना, अगर हम बात करें जैसे लाइफ साइंस में ईवीएस वगैरह ये सब सब्जेक्ट आते हैं, जूलॉजी है, बॉटनी है, ये सब सब्जेक्ट इसमें आते हैं। केमिस्ट्री में, केमिकल साइंस में केमिस्ट्री है, और आपके जितने भी एमबीबीएस है, है ना, फार्मेसी है, ये सब सब्जेक्ट आते हैं। मैथमेटिकल में देखिए थोड़ा सा डिफरेंस है सबसे, इसमें पार्ट ए बी सी में थोड़ा सा अलग दिया गया है। देखिए पार्ट जो ए है वो ज़ीरो पॉइंट फाइव यानी पच्चीस परसेंट ही है। पार्ट बी है वो प्रत्येक क्वेश्चन है वो तीन मार्क्स का है, तो इसलिए ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव का नुकसान यहाँ पर आपको होगा। पार्ट सी में कोई नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो ये है, आगे चलते हैं। ऐसे फिजिकल साइंस यानी जिसमें आपकी फिजिक्स आती है, सब्जेक्ट आते हैं, इसमें थोड़ा सा और डिफरेंस दिया गया है, यानी आपके ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव परसेंट ही है इसमें नेगेटिव मार्किंग, तो लेकिन पार्ट ए में ज़ीरो पॉइंट फाइव का नुकसान होगा, दो नंबर का क्वेश्चन है। पार्ट बी साढ़े तीन नंबर का क्वेश्चन है, यहाँ पर zero point eight seven five का नुकसान होगा। पार्ट सी आपका फाइव नंबर का क्वेश्चन आता है, यहाँ पर वन पॉइंट फाइव का आपको नुकसान होगा। आगे क्या लिखा है, केमिकल साइंसेज, तो इसमें पूरी डिटेल इन्होंने दी है। ऐसे अर्थ साइंस में दी है, ऐसे लाइफ साइंस में दी है, ऐसे मैथमेटिकल साइंस में दी है, ऐसे फिजिकल साइंस में सारी डिटेल इन्होंने दी है, ठीक है। तो साइंस में मोस्टली जो फिजिक्स के हैं, केमिस्ट्री के हैं, बॉटनी है, जूलॉजी है, बायोकेमिस्ट्री है, बायोटेक्नोलॉजी है, है ना, फार्मेसी है, एमबीबीएस है और बी फार्मेसी है, इस तरह के जो भी साइंस स्ट्रीम के सब्जेक्ट हैं वो सब इसका एग्ज़ाम दे सकते हैं। और जो मीडियम है एग्जामिनेशन का वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहता है। ये नहीं है कि प्योर हिंदी में है या प्योर इंग्लिश में है, दोनों भाषाओं में रहता है। और पांच जो मुख्य सब्जेक्ट हम बात कर ही चुके हैं, सात सौ एक में केमिकल साइंस है, सात सौ दो में अर्थ, एटमॉस्फेयर, ओशन और प्लानिटरी साइंस है, सात सौ तीन में लाइफ साइंस है, सात सौ चार में मैथमेटिकल साइंस है, सात सौ पाँच में फिजिकल साइंस। यानी सब्जेक्ट क्या है, मेन फाइव है। फिर इनके जो सब सब्जेक्ट है उनमें आप अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये आज हमने सामान्य जानकारी हमने जानी है। तो फिर भी आपके मन में कोई डाउट हो, कोई प्रश्न हो तो आप निसंदेह निसंकोच मुझसे पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।